Hi cuties, hope so you are fine.
हर बार तुम कुछ नया बनाती हो, अब क्या बना रही हो?
Hmm hey cuties आपको पता है आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि मैं साबुन की डिब्बियों के साथ कुछ यूनिक बनाने वाली हूँ। ये साबुन की डिब्बियाँ मेरे पास काफ़ी दिनों से पड़ी हुई थी, मैं सोच रही थी क्या बनाया जाए। फाइनली मैंने इसको निकाल कर बनाना शुरू कर ही दिया। तो मैंने कटर और स्केल उठाया और जल्दी से इसको कट कर दिया।
ये ट्रॉली मैंने पिंटरेस्ट पर देखी थी और मुझे इतनी क्यूट लगी कि मैंने कहा मुझे भी ये चाहिए।
वैसे क्यूटीज में कुछ और बनाने वाली थी बट मेरी स्वीटी ने कहा है तो बनाना तो पड़ेगा ना। तो इसे अच्छे से क्लोज करने के लिए मैंने व्हाइट ग्लू का इस्तेमाल किया और दूसरी साइड पर मैंने ए फोर पेपर लिया और इस बॉक्स के अकॉर्डिंग दोनों तरफ़ से लाइंस लगा दी और फिर इसे कट कर दिया। और फिर इस पेपर पर अच्छे से ग्लू स्टिक का इस्तेमाल करते हुए इसे बॉक्स के सेंटर पर लगा देंगे। हे क्यूटीज इसे बनाना इतना आसान है कि आप इसे इजीली टू मिनट में रेडी कर सकते हैं। बस आपके पास कोई भी डिब्बी होनी चाहिए, वो हो सोप की या फिर किसी और चीज़ की भी। यहाँ मैंने डिब्बी के अकॉर्डिंग ही पेपर को रेडी कर लिया था। इस पर ग्लू स्टिक लगाते हुए इसी पेपर को अच्छे से चारों तरफ़ से कवर कर देंगे। हे जब तक ये कवर हो रहा है, आप जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। कर दिया लाइक? नहीं किया? कोई बात नहीं।
लो भाई, हमारा कवर रेडी हो गया।
अब जो एक्स्ट्रा पेपर जो बाहर की तरफ़ निकला हुआ है, इसे सीजर से कट कर देंगे और फिर इसकी फोर साइज़ पर व्हाइट ग्लू का इस्तेमाल करते हुए इसे अंदर की तरफ़ अच्छे से फोल्ड कर देंगे। इस एक्स्ट्रा पेपर को मैं कट भी कर सकती थी, बट ऐसा करने से इसकी फिनिशिंग अच्छी आएगी। हे क्यूटीज अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया what are you waiting for जल्दी से सब्सक्राइब करके मेरी क्यूट सी पिंक फैमिली का हिस्सा बन जाएँ। अब आप सोच रहे होंगे, इस पेपर का इस्तेमाल मैं कहाँ करने वाली हूँ? तो मैं इसे बॉक्स के अंदर वाले हिस्से पर लगा दूँगी। तो मैंने दूसरे बॉक्स को पहले ही रेडी कर लिया था।
और इस पर होल कैसे बनाया था?
I use to single hole punch to make holes. Hey cuties इसी तरह के सेम होल्स दूसरी साइड पर भी बना लेंगे और फिर इसी तरह दूसरे बॉक्स को भी रेडी कर लेंगे। फिर से पर, पर फिर से ए फोर पेपर लेते हुए इसे रोल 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 करते जाएँगे और एक छोटी सी स्टिक रेडी कर लेंगे
ये स्टिक किस लिए बना रहे हैं?
तुम्हें लगाने के लिए। नहीं भाई, ये तो बहुत काम की चीज़ है, तुम देखो बस कहाँ लगने वाली है। तो इसका रोल बनाते हुए इसको ग्लू के साथ क्लोज कर देंगे। Hey cuties, I wish I get ten thousand subscribers but अभी तक मेरे वन थाउज़ेंड ही नहीं हुए। तो इसे कट करते हुए फोर स्टिक्स रेडी कर लेंगे। इस बॉक्स को कुछ इस तरह से रखते हुए जो स्टिक्स रेडी की थी उन्हें हॉट ग्लू का इस्तेमाल करते हुए यहाँ लगाते जाएँगे। स्टिक को बॉक्स के साथ अटैच करने के बाद नीचे वाले हिस्से पर भी हॉट ग्लू का इस्तेमाल किया। इसी तरह सेम प्रोसीजर दूसरी स्टिक के साथ अप्लाई करते हुए यहाँ अटैच कर देंगे और फिर दूसरी साइड पर भी स्टिक को इसी तरह से लगा देंगे।
वैसे क्यूटीज आप यहाँ हॉट ग्लू के अलावा व्हाइट ग्लू का इस्तेमाल कर सकते हैं। मुझे वीडियो जल्दी बनानी थी तो इसलिए मैंने हॉट ग्लू का इस्तेमाल किया। इसी तरह नीचे वाले हिस्से पर भी हॉट ग्लू का इस्तेमाल करते हुए स्टिक को अटैच कर देंगे।
लो जी, हमारी हाफ़ शॉपिंग ट्रॉली रेडी हो गई है।
नहीं भाई, अभी तो थोड़ी सी बाकी है। इसी रोल पेपर को ऊपर और नीचे वाले हिस्से से हॉट ग्लू का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पर लगा देंगे और दूसरी तरफ़ भी इसी तरह से हॉट ग्लू का इस्तेमाल करते हुए यहाँ लगा देंगे। तो मैंने कुछ इस साइज़ का पेपर लिया और इसे अंदर की तरफ़ फोल्ड करते हुए रोल से बना दिया और इसे ग्लू लगाते हुए क्लोज कर दिया।
Yes!
अब इन दोनों स्टिक्स पर हॉट ग्लू को लगा देंगे और फिर जो पेपर अभी रेडी किया उसको यहाँ पर लगा देंगे। फिर इसकी बैक साइड पर भी सेम इसी तरह से पेपर को लगा देना है। फिर एक स्ट्रा लेते हुए इसे सेंटर से कट कर देंगे और फिर जो पेपर अभी रोल बनाया था इसके अंदर से गुजार देंगे। अगर आपके पास स्ट्रा नहीं है तो आप पेपर को ही स्मॉल पीसेस में रोल करते हुए यहाँ लगा सकते हैं। अब इसके व्हील को रेडी करने के लिए मैंने लिया किसी भी बोतल का कैप और इसको ऊपर और सेंटर से ग्लू लगाते हुए पेपर से कवर कर दिया। वैसे क्यूटीज आप यहाँ एक्रेलिक पेंट मार्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास तो नहीं था, इसलिए मैंने पेपर का ही इस्तेमाल किया। हे क्यूटीज मैं यहाँ आपको एक मैसेज दूँगी। पेरेंट्स के पैसों को इतना वेस्ट ना किया करें, जो चीज़ आपके पास अवेलेबल हो, उसी में ही हल निकाला करें।
क्योंकि वो इतनी मेहनत करके हमारे लिए कमाते हैं।
गुड गर्ल अब स्ट्रॉ पर ढेर सारी हॉट ग्लू का इस्तेमाल करते हुए पेपर से जो बोतल कैप रेडी किया था, उसे यहाँ लगा देंगे। इनफैक्ट फोर साइड पर इसी तरह से प्रोसीजर अप्लाई करते जाएँगे। हे क्यूटीज ये ट्रॉली होम डेकोरेशन के लिए बहुत क्यूट है। तो फिर कौन कौन ये ट्रॉली बनाने वाला है? वैसे इस ट्रॉली को बनाते बनाते मुझे फीवर हो गया और फिर नेक्स्ट डे फिर से मैंने यहीं से वीडियो बनाना शुरू कर दी।
ट्रॉली बनाते हुए इतना थक गई कि फीवर हो गया।
अरे नहीं स्वीटी, मौसम चेंज की वजह से हुआ। अब इन दोनों स्टिक्स पर ढेर सारी हॉट ग्लू का इस्तेमाल करते हुए जो अभी रोल बनाया है I mean to से जो रोल पेपर से रेडी किया है, उसे यहाँ लगा देंगे।
हुआ।
दूसरी तरफ़ किसी भी नोटबुक का कार्ड लेंगे और फिर इस पर पेपर लगाते हुए सीजर से कट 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 कर देंगे।
और फिर इस पर अपने नाम की कैलीग्राफी कर देंगे।
और फिर क्यूट से स्टिकर्स उठाते हुए यहाँ पर लगा देंगे। हे फिर से हॉट ग्लू का इस्तेमाल किया और जो फिर अभी कार्ड रेडी किया है उसे यहाँ लगा दिया। हे क्यूटीज आपको क्या लगा वीडियो कंप्लीट हो गई? अरे भाई नहीं, अभी नहीं।
अभी इस पर स्टिकर्स भी तो लगाने हैं।
Wow.
हे क्यूटीज आपके पास जो कोई भी स्टिकर्स अवेलेबल हो उसे यहाँ लगा सकते हैं। नहीं तो आप स्टिकर्स खुद भी रेडी कर सकते हैं। अगर आपको नहीं आते तो आप नीचे कमेंट कर देना, मैं आपको सिखा दूँगी।
ये ट्रॉली तो रियलिस्टिक ट्रॉली का इफ़ेक्ट दे रही है।
चलो भाई चलो इसे मुझे दे दो क्योंकि मैं इसे अपने रूम की डेकोरेशन के लिए लगाने वाली हूँ।
Wow.
तो क्या ख्याल है? इसी तरह की अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब तो करना पड़ेगा। Please subscribe and hit the bell icon. तो स्वीटी क्या ख्याल है? इसी ट्रॉली से शॉपिंग करने चले?
वाकई इस ट्रॉली को देखते हुए शॉपिंग करने को दिल कर रहा है।
तो इस ट्रॉली के अंदर मैंने अपने पेंट कलर, स्लाइम, शॉर्पनर रख दिया। Hey cuties, don't forget to like, share and subscribe.